पोको के F6 डिवाइस के लिए यहाँ पे Xiaomi eu का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है, जो कि मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम इसका रिव्यू होने वाला है poco f6 के लिए, क्योंकि जब से आया मैंने एक भी जो eu का रोम का रिव्यू प्रोवाइड नहीं किया है। तो आज इस वीडियो में देखेंगे क्या कुछ हमें देखने को मिलता है और एक लेटेस्ट अपडेटेड वर्जन है eu के तरफ से, जो कि 2.0.106.0 Stable update है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, और अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, क्योंकि इसे यूज करते हुए हो चुके हैं वन डे, तो आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी यहाँ पे मिलने वाली है। पे मैं एक थीम अप्लाई कर रखा हूँ, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे कलर आइकन पैक वगैरह सब कुछ डिफरेंट देखने को मिल रहा होगा। ये थीम का नाम भी मैं बता दूंगा वीडियो में ही, तो इसलिए पूरा वॉच कर लेना। और वीडियो के एंड में मैं आपको इंस्टॉलेशन गाइड भी आपको दिखा दूंगा, जो कि ऐड कर दूंगा ताकि आप इसे इंस्टॉल कर पाओगे। अगर हम आते हैं इसके अबाउट सेक्शन में, तो बिल्ड नंबर तो मैंने आपको शो कर ही दिया है। बाकी यहाँ पे डिटेल एंड इन्फो पे आते हैं तो आप यहाँ पे देख पाओगे एंड्रॉयड 15 है, जहाँ पे 4 मंथ का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिल जाता है, यानी लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। और कोड के बीच में देखोगे, बीच में CN लिखा हुआ है, क्योंकि ये CN बेस है, क्योंकि चाइना में ही अपडेट आया था, उसी का ये EU वर्जन है। बाकी स्मूथनेस की बात करें तो ओवरऑल काफ़ी सही आपको देखने को मिलता है, वो स्प्रिंगी टाइप का, जैसे कि हमें चाइना में देखने को मिलता है। लेकिन काफ़ी टाइम से जब से HyperOS आया है ना, EU का पहले वाला वो बात नहीं रहा है जो कि हमें MIUI पे देखने को मिलता था। बट हाँ, फिर भी यहाँ पे मैंने यूज़ किया और मुझे काफ़ी चीज़ें देखने को मिली जो कि काफ़ी सही है। बॉटम पे आते हैं तो आपको एडिशनल सेटिंग में मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि परफेक्टली है, जो भी आपको चाहिए वो लैंग्वेज आप यहाँ पे पिक कर सकते हो, यूज कर सकते हो। Circle to search by default आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है। अनदर फ्लोटिंग विंडो में आपको वही साइड बार, टूल बॉक्स और यहाँ पे कॉल टूल बॉक्स वगैरह देखने को मिलता है, जो कि आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे देखो थीम का जो है जो जेस्चर्स का बैक लाइट है वो भी यहाँ पे चेंज होया हुआ है। बाकी यहाँ पे बैटरी के अंदर screen on timing by default add किया गया है, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पे मैंने अच्छा खासा इसे यूज भी कर रखा है। ऐप्स के अंदर ज़्यादा कुछ मॉडिफिकेशन नहीं है। फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट आपके प्रॉपर वर्किंग रहते हैं। साउंड के प्रोफाइल में कुछ भी नया नहीं है, सब कुछ सिस्टम डिफॉल्ट ही आपको मिल जाता है। होम लॉन्चर के अंदर यहाँ पे होम स्क्रीन सर्च बार का एक नया ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, डबल टैप का ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे वही सारे कॉमन ऑप्शन मिलते हैं। और बॉटम पे यहाँ पे सर्कल टू सर्च रखना है या नहीं, वो चीज़ आप यहाँ पे ऑन या ऑफ कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आता है आपका होम स्क्रीन के अलावा जो कि हमारा डिस्प्ले, जहाँ पे डार्क मोड आपका प्रॉपर वर्किंग रहता है, सारे इंडिविजुअल ऐप आपका जो शो करते हैं। यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस प्रॉपर वर्किंग रहता है, एडवांस टेक्सचर भी आपको मिलता है। रिफ्रेश रेट में वही सिस्टम डिफॉल्ट ही चीज़ें मिलती है, जैसे कि 60 और 120 वगैरह। बाकी यहाँ पे अलाउ और रोटेशन, HDR वगैरह के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यूज कर पाओगे। नोटिफिकेशन के अंदर नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन आपको मिल जाता है, यहाँ पे सेट का ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे वही सारे नॉर्मल से चीज़ें देखने को मिलती है। और बाय डिफॉल्ट 5 ही आइकन का यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाता है। बाकी ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे ऑफ रहता है, जिसे ऑन कर सकते हो। और यहाँ पे कंट्रोल सेंटर का जो हल्का फुल्का यूआई चेंज दिखाई दे रहा है वो थीम को जैसे कि बाय डिफॉल्ट सिमिलर रहता है, कोई भी चेंज आपको देखने को नहीं मिलता। लॉक स्क्रीन में भी कुछ खास यहाँ पे नया नहीं है, सब कुछ वही सारी चीज़ें हैं। पर्सनलाइज के अंदर आपको डायनेमिक वॉलपेपर मिल जाता है जिसका बेनिफिट आप ले पाओगे, और कुछ वॉलपेपर मैंने जनरेट कर रखे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये आपको मूव करता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके बाद यहाँ पे भी आप देख सकते हो बादल यहाँ पे रन करते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये भी काफ़ी सही है। और ये तो ये सारे वॉलपेपर है जो भाई मैंने एआई के हेल्प से जो जनरेट किए हैं। आप चाहो तो इसे टेलीग्राम के वॉलपेपर चैनल से निकाल के खुद से जनरेट कर सकते हो, या फिर आपका जो भी है उसका भी आप बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ पे जो टाइमिंग है ऑफिशियली अनलॉक कर दी गई है, बट ऑलवेज ऑन मैं कहूँ कि ना यूज करो, टेन सेकंड का यूज करो, बैटरी यहाँ पे ज़्यादा कंज्यूम करेगा, चाहे वो कोई सा भी डिवाइस क्यों ना हो। बाकी कुछ भी एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता। लेकिन रही बात बेसिक यहाँ पे परफॉर्मेंस वगैरह कैसा निकल के आता है वो हम यहाँ पे देखते हैं। और इस रोम को यूज करने के बाद मुझे कहीं पे भी कोई लैग स्टटर वगैरह देखने को नहीं मिला, सब कुछ काफ़ी स्मूथली यहाँ पे काम करता है, तो कोई दिक्कत नहीं आती। बाकी यहाँ पे जो टॉर्च वाला है जो लाइट वो भी आपको देखने को मिलता है, जो कि आप आसानी से यूज कर पाओगे, नो इशूज। कैमरा यहाँ पे हमारा वही ओल्ड वाला ही यूज किया गया है, लाइका का जो नया आया है सिक्स पॉइंट वन, जिसका वीडियो मैंने अभी दिया है वन डे पहले ही, तो वो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट नहीं है, मे बी आने वाले टाइम में यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर हम कैमरे की वर्जन की बात करें क्या हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, तो है फाइव पॉइंट थ्री का, तो इसमें अभी चेंज नहीं हुआ। विजर सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे यू की तरफ से हमेशा ही स्टॉक वाला ही विजर सपोर्ट मिल जाता है, जो कि नॉर्मल सी बात है, वही चीज़ आपको देखने को मिलेगी। सुपर आइकन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपको वही थोड़े से मॉडिफिकेशन मिलते हैं। बाकी यहाँ पे पेड वाले ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। अगर हम इन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पेमेंट वाला ऑप्शन आता है, क्योंकि ये आपको पे करना पड़ेगा, क्योंकि यू जो है हमेशा ऑफिशियल साइड में ही ज़्यादा रहता है। रही बात टेस्ट रिजल्ट, तो सिस्टम डिफॉल्ट आपको यही वॉलपेपर देखने को मिल जाता है और इतने सिस्टम डिफॉल्ट एप्लीकेशन, बाकी आप नीड के हिसाब से डाल सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको अनटूटू स्कोर काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है, जिसमें कोई कमी मुझे फील नहीं हुआ। सीपीयू टोटल काफ़ी बेहतरीन है, जो कि चार लाख चौदह हज़ार का मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख पैंसठ हज़ार नाइन्टी का परसेंटेज, और ये काफ़ी ग्रीन और स्टेबल रिजल्ट शो करता है। वहीं पे गीकबेंच भी काफ़ी एक्यूरेट आया है, काफ़ी बेहतरीन है। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो 78 के बाद मॉर्निंग में आता है 75, जहाँ पे फुल नाइट में थ्री परसेंट का बैटरी ड्रॉप है और स्टैंड बाई टाइमिंग हमारा nine hours fifty one minute का है, तो ये मैं कहूँगा कि काफ़ी सही है। अनदर डे मैंने फिर से चेक किया तो 93 का परसेंटेज निकल के आया है, चार लाख मैक्स है और मिनिमम यहाँ तीन लाख छियासठ हज़ार, और ये भी काफ़ी ज़्यादा मैं कहूँगा कि अच्छा खासा देखने को मिलता है। फोटो स्टोरेज अनलॉक नहीं है क्योंकि ऑफिशियल यू रोम है, तो यहाँ पे मोटिवेशन नहीं किया गया। डिवाइस आपका सर्टिफाइड रहता है और इनके चैनल में मेंशन भी किया गया है कि इन फ्यूचर अगर ये फेल हो जाता है तो आप इनके साइट से जाकर मैनुअली अपडेट कर सकते हो, या फिर ये ऑटो अपडेट होते रहता है टाइम टू टाइम, तो आपको इससे रिलेटेड दिक्कत नहीं आने वाले इन फ्यूचर भी। कैमरा वगैरह हमारा प्रॉपर वर्किंग है, नो इशूज। गेमिंग में आपको स्ट्रीम प्लस का ही ऑप्शन मिलता है। स्ट्रीम जो है वो सेटिंग यहाँ पे अनलॉक नहीं है क्योंकि वो एक्स्ट्रा मोड में चला जाता है और यहाँ पे हमारा ऑफिशियल टाइप का ही सेटिंग प्रोवाइड करता है। बाकी एल वन का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। तो टोटल यही सारी चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देती है। अब रही बात यहाँ पे थीम कौन सा यूज कर रहा हूँ, आप डिमांड करने वाले हो, तो ये रहा फ्यूचर नाम है इस थीम का।
जो कि मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो आप इसका यूज कर सकते हो, आपको थीम स्टोर पर सर्च करना है और अप्लाई कर लेना है, मिल जाएगा। और रही बात इसे डालना कैसे, तो वो इंस्टॉलेशन गाइड आप यहाँ पे देख लो। और वीडियो अच्छा लग रहा है तो यार प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। और ये यू मेरे तरफ से रिकमेंडेड भी है क्योंकि बहुत सारे लोग इसे पसंद करते हैं और बहुत सारे लोग इसके जगह पे कुछ और मोड यूज करना पसंद करते हैं। बट हाँ, यहाँ पे ऐसी कोई कमी नहीं लगी जिसकी वजह से मैं कहूँगा कि भाई यूज ना करो। लैग फ्री है, स्मूथनेस है, बैटरी भी सही मिलता है, परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है, तो सब कुछ ओके। बट आप एक्स्ट्रा मोटिवेशन ढूंढ रहे हो जैसे कि गेमिंग के लिए हो या फोटो स्टोरेज या फिर बाकी चीज़ें, तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं मिलती क्योंकि काफ़ी हद तक स्टॉक और ऑफिशियल टाइप के चीज़ों को प्रीफर करता है। इसकी वजह से वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे नज़र आती है। तो ये टोटल डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हो या नहीं। तो यहाँ पे आप देखो ये पीसी स्क्रीन पे एक रोम है जो कि मैं सिलेक्ट कर रखा हूँ यहाँ पे, इसमें भी हाइब्रिड लिखा हुआ है। अगर नहीं रहता तो कैसे पहचानना है, जब भी आप रोम को अनजिप करोगे ना उसके अंदर कुछ इस तरीके से इंस्टॉलर बैट का फाइल बना हुआ रहता है। कई बार कई सारे फाइलें बनी रहती है, कई बार एक दो ही फाइलें रहती है, लेकिन हाँ बनी हुई रहती है और मोस्ट टाइम लिखा हुआ रहता है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। अब सिंपल इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है और यहाँ पे फ्लैश हो रहा है, इसे हम होने देते हैं। एक्सट्रैक्ट हो जाने के बाद इसका जो फोल्डर क्रिएट हुआ है उसे आपको ओपन कर लेना है। देखो और भी मैंने यहाँ पे रोम को अनजिप कर रखा है, तो यहाँ पे एक्स्ट्रा फाइलें बनी हुई है। मोस्टली हमें जो फर्स्ट टाइम इंस्टॉल वाले के ऊपर फोकस करना है। तो मैंने अभी जो अनजिप किया था वो ये रहा, ठीक है, इसमें इंस्टॉलर फाइल है। अब मैं इसे इसमें फ्लैश करके दिखा रहा हूँ। तो उसके लिए क्या करना है, हमें फास्टफूड मोड ऑन करना है, जिसके लिए power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करेंगे। जैसे लाइट अप होगा हम पावर बटन को लीव करेंगे और वॉल्यूम को दबाए रखेंगे। अब यहाँ पे आ चुका। अब इसे हम पीसी से कनेक्ट कर सकते हैं। और ये जो प्रोसेस है ना, ये आप अपने फ़ोन से फॉलो नहीं कर सकते, इसके लिए पीसी की ज़रूरत पड़ेगी ही। अब यहाँ पे मैं बैट फाइल को रन कर दूंगा। मे बी कोई कोई बैट फाइल रन होते समय आपसे कुछ परमिशंस वगैरह मांगता है और कई बार सिंपली फ्लैश होने लग जाता है, तो आपको कमांड के ऊपर ध्यान देना है। जैसे कि पूछ रहा है कि रूट करना है या नहीं, अगर आपको नहीं करना है तो उसके अनुसार ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना, जैसे कि डोंट रूट। अगर आपको रूट करना है तो आप उसके अनुसार सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद इंटर क्लिक करो, अगर ये ऑप्शन आते हैं तो करना है, अदरवाइज सिंपल फ्लैश होने लग जाता है। अब पूछ रहा है कि रूट क्या से करना है, मैजिक से या फिर के एस यू, जिसके लिए ए और बी का ऑप्शन है, तो आप उसके अनुसार अपना पिक कर लेना और इंटर पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे कस्टम कर्नल भी इसमें दिया गया है, तो उसके अनुसार पूछ रहा है कि स्टॉक चाहिए फिर कस्टम चाहिए, तो अपना ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। मुझे अगर चाहिए कस्टम तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, डी दबाऊंगा, इंटर पे क्लिक करूँगा। तो सम टाइम ये पूछेगा, सम टाइम नहीं पूछेगा, इसलिए मैंने दिखाया ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो इग्नोर करना कि मैं डिवाइस कौन सा यूज कर रहा हूँ, रोम कौन सा यूज कर रहा हूँ, बस आपको प्रोसेस के ऊपर ध्यान देना है और फॉलो कर लेना है। हाइब्रिड वाले मेथड में जो पीसी वाला है उसमें आप देख सकते हो लास्ट में पूछ रहा है कि आपको इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं। सम टाइम ये ऑटो फॉर्मेट कर देता है, पूछता नहीं है। तो जब पूछे तो आप यस कर लेना, इंटरनल फॉर्मेट कर लेना एवरी टाइम बेटर रहता है रोम के स्मूथनेस और बेटर परफॉर्मेंस के लिए। तो यस टाइप करेंगे और क्लिक कर देंगे। आप देखोगे कि हमारा कमांड बंद हो चुका है, रन कर रहा जो हमारा फ़ोन यहाँ पे ऑफ हो गया, अब ऑन करेगा और कुछ देर में ये भी बूट कर जाएगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो है जो मिलते रहे फ्यूचर में भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.